दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Fantasy Army की एक और नई वीडियो के अंदर। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं Kolkata Knight Riders versus Punjab Kings के बीच में जो इस आईपीएल का बयालीसवां मुकाबला आज आपको खेला जाता हुआ दिखेगा। इस मैच में कैसे आपको अपनी फैंटेसी टीम बनानी है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनका सिलेक्शन परसेंट तो आज के मैच में काफी ज्यादा कम है, लेकिन अगर आप उनका सामने वाली टीम के सामने रिकॉर्ड देखोगे वो इतना अच्छा है कि अगर आप उन खिलाड़ियों को अपनी ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई करोगे तो आप लोगों की जो रैंक है वो ग्रैंड लीग में काफी अच्छी आ सकती है। देखो इस वीडियो के अंदर ना मैं आप लोगों को यहां पर ग्रैंड लीग की टीम्स बना के तो दिखाने वाला हूं, लेकिन मेरा जो मेन काम है इस वीडियो के अंदर वो ये है कि ग्रैंड लीग में आप लोगों को यहां पर टीमें बनानी कैसी हैं वो आपको सिखाऊं। यहां पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन भी बताऊंगा, डिफरेंशियल खिलाड़ी भी आपको बताऊंगा और आपको कैसी कैसी टीमें आज के मैच में बनानी है इनके बारे में भी बताऊंगा। तो अगर आज के मैच में आप लोग ग्रैंड लीग खेल रहे हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक आप लोग जरूर वॉच करिएगा। दोस्तों उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिस भी भाई ने अभी तक हमारे Fantasy Army चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलने चाहिए। तो बेल आइकन आप लोग यहां पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। अब आप लोग अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े ना तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है। इस वाले लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएंगे। एक तो ये तरीका हो गया टेलीग्राम से ज्वाइन करने का। एक दूसरा तरीका आपको बताता हूं, इस चैनल के Fantasy Army चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा, ये अबाउट का बटन दिख रहा है, इस पे क्लिक करके ना आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं टेलीग्राम ज्वाइन लिंक का लिंक है, इस पे क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं। तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी। तो दोस्तों जो तरीका मैंने आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ने का बताया है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। एक तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इस चैनल के अबाउट सेक्शन में चले जाइए, वहां पे मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, जाके जुड़ जाइए। क्योंकि टॉस के बाद की जितनी भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, चाहे वो प्लेइंग इलेवन हो, चाहे वो मेरे ऑडियो नोट्स हो, या फिर मेरी स्मॉल लीग की फाइनल टीम हो, सब कुछ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो यहां पर पसंद आती है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। पांच हजार लाइक का बहुत छोटा सा टारगेट आप लोगों के सामने रख रहा हूं। I hope कि आप पांच हजार लाइक कंप्लीट करवाएंगे, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहां से स्टार्ट करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा।
सबसे पहले मैं आप लोगों को ना यहां पर पिच रिपोर्ट समझा देता हूं ताकि आज के मैच में जो मैंने ग्रैंड लीग की टीम्स है वो किस लिए बनाई है और क्यों बनाई है, ये चीज आपको समझ में आ जाए। देखो ईडन गार्डन्स कोलकाता पे ना अभी तक आईपीएल के टोटल जो है यहां पर चार मुकाबले खेले गए हैं। उन चार मुकाबलों के अंदर हमने क्या देखा है कि ईडन गार्डन्स कोलकाता की जो पिच है ना वो बल्लेबाजों के लिए सबसे ज्यादा अच्छी है। बैटिंग फ्रेंडली पिचेस यहां पर बनाई जा रही है। आप ये मान सकते हो कि यहां पर ना एवरेज स्कोर पहली इनिंग का लास्ट चार मैच में एक नब्बे है। एक सौ नब्बे तो यहां पर एवरेज स्कोर है लास्ट चार मैच के अंदर। यहां पर सिर्फ एक मैच ऐसा था जहां पर 160 बना था, उसमें भी लखनऊ वालों की गलती थी, 20 ओवर में उन्होंने 161 बनाया। जब कोलकाता बैटिंग करने आई थी ना 15 ओवर में कोलकाता ने चेज कर लिया था। तो आपको बता दूं यहां पर जो पिचेस है वो बल्लेबाजों के लिए सबसे ज्यादा अच्छी है, फ्लैट विकेट यहां पर जो है बनाई जा रही है। बात करूं अगर मैं बॉलर्स की तो देखो यहां पर ना बॉलर्स के लिए ज्यादा मदद नहीं है, ना ही तेज गेंदबाजों के लिए यहां पे मदद है, ना ही यहां पर स्पिनर के लिए मदद है। लेकिन यहां पर क्या है, फास्ट बॉलर्स को विकेटें स्पिनर्स के मुकाबले ज्यादा मिल रही हैं। उसके पीछे रीजन ये है कि लास्ट के जो चार ओवर होते हैं यानी कि जो डेथ ओवर्स होते हैं ना, वहां पर जो फास्ट बॉलर बॉलिंग कर रहे होते हैं वहां पर उनको विकेट मिलती है, क्योंकि बल्लेबाज क्या करते हैं बैटिंग विकेट पे आखिरी के चार ओवर में हिट करने के चक्कर में तेज गेंदबाजों को विकेट जो है दे के जाते हैं। इसलिए आप देखोगे लास्ट के चार मैचेस में तेज गेंदबाजों को ज्यादा विकेटें हैं। बात करूं अगर मैं स्पिनर की तो स्पिनर के लिए तो टर्न यहां पर आज से करीबन दो तीन साल पहले जरूर हुआ करता था, लेकिन भैया इस सीजन तो स्पिनर के लिए बिल्कुल भी मदद नहीं है। आप ये मान सकते हो कि स्पिनर को अगर मदद मिलेगी ना तो सेकंड इनिंग में जब टीमें यहां पर अंडर प्रेशर रहेंगी तो स्पिनर को मदद मिल सकती है। सेकेंड इनिंग में जो भी टीम बैटिंग कर रही होगी अगर वो अंडर प्रेशर जाती है तो स्पिनर को विकेट मिल सकती है, वरना ये मान के चलो भैया स्पिनर के लिए यहां पर मदद ही नहीं है। तो फास्ट बॉलर वो आपको लेने हैं जो डेथ ओवर्स में बॉलिंग कर रहे हैं, स्पिनर्स आपको वो लेने हैं जो सेकेंड इनिंग में बॉलिंग कर रहे हैं, वरना यहां पर ज्यादा बॉलर्स मत लीजिएगा। जितने ज्यादा बल्लेबाज अपनी टीम में लोगे उतना ज्यादा प्रॉफिट होगा। और एक और चीज मैं आपको बता दूं, यहां पर आप जो अपनी ग्रैंड लीग की टीम बनाए उसमें से सेवेंटी परसेंट टीमें आप कोलकाता के फेवर में बनाए, क्योंकि कोलकाता के चांसेस आज के मैच में जीतने के बहुत ज्यादा हैं। ये चीज मैं आपको पहले ही यहां पर क्लियर कर देता हूं। बात करते हैं आज के मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स की प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी, इनका बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा और इनकी तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा। देखो फिल सॉल्ट, सुनील नारायण टीम के लिए आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। वन डाउन पे अंगकृष रघुवंशी, फिर उसके बाद Venkatesh Iyer, Shreyas Iyer, Rinku Singh, Andre Russell, Ramandeep Singh, Mitchell Starc, Varun Chakravarthy, Harshit Rana, Suyash Sharma. ये रहेगी कोलकाता नाइट राइडर्स की प्लेइंग इलेवन, ये रहेगा इनका बैटिंग ऑर्डर। कोलकाता की तरफ से आपको चार चार ओवर की बॉलिंग कौन देगा? देखो सुनील नारायण चार ओवर पूरे करते हुए आपको दिखेंगे, मिचेल स्टार्क चार ओवर आपको पूरे करते हुए दिखेंगे, इवन वरुण चक्रवर्ती भी चार ओवर आपको पूरे करते हुए दिखेंगे। आखिरी बचे हुए जो यहां पर आठ ओवर हैं वो कुछ इस तरीके से डिवाइड होंगे। हर्षित राणा तीन ओवर करेंगे, सुयश शर्मा दो ओवर करेंगे और यहां पर रसल द मसल तीन ओवर करेंगे। ये चीज ध्यान रखिएगा। ये आखिरी के आठ ओवर जो है इन तीन बॉलर में डिवाइड होंगे, जिसमें से क्या हो सकता है रसल द मसल से टीम चाहे तो खाली एक ओवर करवाए, इनसे पूरे तीन ओवर ना करवाए तो इनके जो ओवर कटेंगे वो राणा साहब और सुयश शर्मा साहब के पास चले जाएंगे। ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा। अब इनकी तरफ से डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा? देखो 90% मैचेस के अंदर ना मिचेल स्टार्क और हर्षित राणा ने कोलकाता की तरफ से डेथ में बॉलिंग करी है, लेकिन एक दो मैचेस से मैं क्या देख रहा हूं कि ये लोग ना क्या कर रहे हैं, या तो सत्रहवां ओवर या अठारहवां ओवर, इनमें से कोई एक ओवर ना ये रसल द मसल को करवा रहे हैं डेथ में। तो अगर यहां पर रसल द मसल डेथ में बॉलिंग करने आ रहे हैं तो बढ़िया ही बात है और आपको तो इससे फायदा मिलेगा। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के एक बहुत अच्छे ऑप्शन बन जाएंगे रसल द मसल, ये चीज यहां पे ध्यान रखिएगा। अब इन सभी प्लेयर्स के अगर आप लोगों को रिकॉर्ड देखने हैं तो आप स्मॉल लीग वाली वीडियो में चले जाइएगा, वहां पर इन सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड मैंने आपको डिटेल में समझा दिए हैं। चलिए अब बात करते हैं आज के मैच में यहां पर पंजाब किंग्स की प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी, इनकी तरफ से बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा और चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा, ये आपको बता देता हूं। देखिए मेरे हिसाब से शिखर धवन के खेलने के चांसेस कम है। अगर शिखर धवन खेलते हैं तो डायरेक्टली वो आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, सैम करन चले जाएंगे यहां पर मिडल ऑर्डर में और जो यहां पर हरप्रीत सिंह है वो हो जाएंगे बाहर। हरप्रीत सिंह सिंह की जगह शिखर धवन आ जाएंगे, वो ओपनिंग पे चले जाएंगे, सैम करन बैटिंग ऑर्डर में नीचे आ जाएंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर शिखर धवन नहीं खेलते हैं तो प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी, करन और प्रभसिमरन सिंह ओपन करेंगे, वन डाउन पे रैली रोसो, फिर जितेश शर्मा, लैम लिविंगस्टन, शशांक सिंह, आशुतोष शर्मा, हरप्रीत सिंह, हरप्रीत बरार, हर्षल पटेल, कगीसो रबाडा, अर्शदीप सिंह। ये रहेगी पंजाब किंग्स की प्लेइंग इलेवन, ये रहेगा पंजाब किंग्स का बैटिंग ऑर्डर। पंजाब किंग्स की तरफ से आपको चार चार ओवर की बॉलिंग कौन देगा? देखो पंजाब की टीम ना यहां पर बॉलिंग में कई सारे ऑप्शन के साथ खेल रही है, लेकिन मेरे हिसाब से देखो सैम करन चार ओवर पूरे करेंगे क्योंकि कप्तान खुद है तो चार ओवर पूरे करेंगे, अर्शदीप सिंह भी चार ओवर पूरे करेंगे, इवन रबाडा भी चार ओवर पूरे करेंगे और हर्षल पटेल भी चार ओवर पूरे ही करेंगे। तो यहां पर सोलह ओवर तो आपके कंप्लीट हो गए। आखिरी बचे हुए जो चार ओवर है ना वो कुछ इस तरीके से डिवाइड होंगे। हरप्रीत बरार आपको दो ओवर दे देंगे, दो ओवर आपको यहां पर लिविंगस्टन दे देंगे। टीम कई बार क्या कर सकती है, हर्षल पटेल का एक ओवर रोक दे और हर्षल पटेल का जो एक ओवर रुकेगा वो यहां पर लिविंगस्टन और बरार में से किसी के पास भी जा सकता है, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा? देखो अर्शदीप सिंह तो कंफर्म है, अर्शदीप सिंह के साथ यहां पर हर्षल पटेल जो है आपको पंजाब की तरफ से डेथ ओवर में बॉलिंग देंगे। लेकिन मैंने यहां पर पिछले मैच में क्या देखा कि इन्होंने अठारहवां ओवर ना रबाडा से करवाया था और ऐसे दो मैचेस में हो चुका है कि रबाडा से अठारहवां ओवर करवा रहे हैं। तो ये भी एक चीज है कि रबाडा आपको डेथ में बॉलिंग दे सकते हैं और रबाडा अगर डेथ में आ रहे हैं विकेट आपको निकाल के दे सकते हैं, तो रबाडा भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा।
अब इन सभी प्लेयर्स के भी अगर आप लोगों को रिकॉर्ड देखने हैं, आप स्मॉल लीग वाली वीडियो में चले जाइएगा, वहां पर इन सभी प्लेयर्स के भी रिकॉर्ड मैंने आप लोगों को दिखा दिए हैं। अब बात करते हैं आज के मैच में आप लोगों को ग्रैंड लीग के अंदर कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको करना है। देखो मैं आप लोगों को ना ग्रैंड लीग के छह ऑप्शन बताता हूं जिनको आज के मैच में आप कैप्टन वाइस कैप्टन करके ना ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक ला सकते हो। देखो सबसे पहला नाम रहेगा कैप्टनसी के लिए, वो है भैया सैम करन का। देखो सैम करन को कैप्टनसी में किस लिए ऑप्शन में दे रहा हूं, एक तो सैम करन आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, इसके साथ साथ सैम करन आपको चार ओवर की बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। अब कोई ऐसा प्लेयर है जो ओपनिंग भी दे रहा है, चार ओवर की बॉलिंग भी दे रहा है, उसको कैप्टन नहीं करोगे। और इनका अगर आप रिकॉर्ड देखोगे, सात मुकाबले खेल चुके हैं कोलकाता के आगे, उनतालीस का एवरेज भी है, चार विकेट भी निकाल चुके हैं। हालांकि ईडन गार्डन्स पे एक ही मुकाबला खेले हैं, उसमें चार ही रन बनाए हैं, विकेट इनको नहीं मिली है। लेकिन अब देखो ये कटर्स पे जो है अच्छा कंट्रोल आ गया है इन पे, और ये लगातार कटर्स का प्रयोग करते हैं, वहां पर विकेट भी निकालते हैं, बैटिंग में पावर प्ले में अच्छे खासे हिट्स भी लगा सकते हैं। तो कम से कम तीन से चार टीम आप ऐसी जरूर बनाइएगा जहां पर सैम करन आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के एक यहां पर अच्छे दावेदार बन जाए। उसके बाद यहां पर जो अगले खिलाड़ी हैं वो है यहां पर हमारे करीबियन खिलाड़ी सुनील नारायण, बहुत ही तगड़े ऑलराउंडर विद द बैट तो इस सीजन क्या करा है वो आपको पता ही है। अब बॉलिंग से भी काम आएंगे। देखो बैटिंग का तो आप सबको पता है, सुनील नारायण विकेट देने को किसी को भी दे सकते हैं और ये आउट ना होने को सौ पे भी आउट ना हो, ये ऐसे बल्लेबाज है। तो बैटिंग पे तो ज्यादा भरोसा कर नहीं सकते सुनील नारायण पे, लेकिन बॉलिंग में आज जरूर काम आएंगे। रीजन क्या है, अगर आप पंजाब का बैटिंग अटैक देखोगे ना, वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है और उतना अच्छा स्पिन को नहीं खेलता है। तो आज के मैच में सुनील नारायण एक कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के अच्छे ऑप्शन है। हालांकि बहुत सारे लोगों ने स्मॉल लीग में भी करा है, लेकिन आप कुछ कॉम्बिनेशन ऐसे जरूर बनाइएगा जहां पर आप यहां पर सुनील नारायण को ही फेवरेट रखते हुए अपनी ग्रैंड लीग की टीम बना के चल रहे हैं। उसके बाद यहां पर है फिल सॉल्ट। देखो ये ना बैटिंग विकेट पे बहुत अच्छा करते हैं, ये मैं आपको पहली वीडियो से बताता आ रहा हूं कि भैया जब भी आपको बैटिंग विकेट देखने को मिले ना, बैटिंग विकेट पे फिल सॉल्ट जैसे बल्लेबाज को कभी भी ड्रॉप मत करिए, क्योंकि विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं तो रन आउट और स्टंपिंग के फैंटेसी पॉइंट भी देंगे और बैटिंग में तगड़े हिटर भी हैं। दो मुकाबले खेल चुके हैं पंजाब के आगे, सैंतालीस रन है, सैंतालीस का एवरेज है। चार मुकाबले इस मैदान पे खेले हैं, दो सौ एक रन है, सड़सठ का एवरेज है। तो इस मैदान पे बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है और बैटिंग विकेट पे फिल सॉल्ट क्या कर सकते हैं ये आपको पता है। अगर यहां पर शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को मूवमेंट नहीं मिला ना, सॉल्ट आपको 50 से 60 रन की पारी खेल के दे देंगे, तो कैप्टनसी के ये भी आपके पास एक अच्छी ऑप्शन रहेंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहां पर अगले खिलाड़ी हैं रसल द मसल। देखो आपको मैंने अभी बताया था टीम इनको सत्रहवां या अठारहवां ओवर यहां पर करा रही है। हालांकि डेथ में बॉलिंग करते हैं रसल द मसल, लेकिन जब जब हर्षित राणा और मिचेल स्टार्क दोनों खेलते हैं ना, तो रसल द मसल के डेथ ओवर में बॉलिंग करने के चांसेस हो जाते हैं ना के बराबर, लेकिन 18वां या 17वां ओवर इनको दिया जा रहा है तो मैं मान सकता हूं कि एक ओवर तो डेथ में करेंगे, विकेट मिल सकती है। बैटिंग में देखो इनका यह है कि कभी भी प्रमोट हो सकते हैं और बैटिंग में हिट भी लगा सकते हैं। आप देखो 14 मुकाबले खेले हैं पंजाब के आगे, 408 रन है, 37 का एवरेज है, 15 विकेट है। 40 मुकाबले ईडन गार्डन्स पे खेले हैं, 908 रन है, 36 का एवरेज है, 37 विकेट है। तो ईडन गार्डन्स पे भी रिकॉर्ड अच्छा है, पंजाब के आगे भी रिकॉर्ड अच्छा है, टीम बैटिंग में प्रमोट भी कर देती है, बॉलिंग में डेथ ओवर में बॉलिंग भी करते हैं, विकेट टेकर बॉलर है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के एक और सबसे अच्छी ऑप्शन आपके लिए रहने वाले हैं। उसके बाद यहां पर है भैया धवन साहब जो खेल नहीं रहे, इनके बारे में न्यूज देखो ये है कि इनका ना लेट फिटनेस टेस्ट होगा, अगर उस लेट फिटनेस टेस्ट में ये पास हो जाते हैं तो धवन साहब आपको खेलते हुए दिखेंगे, वरना धवन साहब नहीं खेलेंगे। बाई चांस अगर खेलते हैं तो डायरेक्टली कैप्टन वाइस कैप्टन आप बना सकते हो 2-3 टीमों के अंदर, क्योंकि बैटिंग विकेट के ऊपर ना गब्बर जो करते हैं ना वो कोई और नहीं कर सकते। बैटिंग विकेट पे लाजवाब बल्लेबाजी करते हैं और इनकी आधे से ज्यादा टीम ना धवन साहब के ऊपर ही डिपेंड करती है। आप देखोगे 31 मुकाबले खेल चुके हैं ये कोलकाता के आगे, 907 रन है, 30 का एवरेज है। इस मैदान पे 11 मुकाबलों में 337 रन है और 33 का एवरेज भी है। तो इनका रिकॉर्ड आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर आज के मैच में धवन साहब खेलते हैं तो 2 से 3 टीम में आप इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। कगिसो रबाडा की बात करूं, देखो अगर यहां पर पहले बॉलिंग आती है ना पंजाब की, डायरेक्टली इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करिएगा, क्योंकि रबाडा एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो पंजाब के आगे अच्छा करते हैं। 9 मुकाबलों में 12 विकेट निकाल चुके हैं, इस मैदान पे 2 मुकाबले खेले हैं, 4 विकेट है, 2 मुकाबले ओडीआई के भी इस मैदान पे खेले हैं, 2 विकेट है। तो रबाडा को अगर पहले बॉलिंग करते हुए आप देखें, डायरेक्टली आप 2 से 3 टीम ऐसी बनाइए जहां पर इनको कैप्टन करें और इनके साथ वाइस कैप्टनसी आप नारायण को भी दे सकते हैं, रसल द मसल को भी दे सकते हैं, इवन सैम करन को भी दे सकते हैं, लेकिन कैप्टन 2-3 टीम में आप रबाडा को भी करके चलिएगा, ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा। अब बात करते हैं ग्रैंड लीग के अंदर आप लोगों के लिए डिफरेंशियल खिलाड़ी कौन से रहेंगे जिनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। देखो सबसे पहला नाम जो ग्रैंड लीग के अंदर डिफरेंशियल खिलाड़ी में रहेगा वो है भैया रैली रोसो का। मात्र 11% लोगों ने इनको लिया है, लेकिन फॉर्म इस हिसाब से इनका इस टाइम चल रहा है कि इनको लेने का मन ही ना करे। लास्ट अगर आप 10 मैचेस उठा के देखोगे ना, अंडर 10 आउट हुए हैं लास्ट 10 मैचेस में, 10 से ऊपर की तो पारी इनके बल्ले से आ ही नहीं रही है लास्ट 10 मैचेस में, इतनी खराब फॉर्म से गुजर रही है। लेकिन मैंने आपको एक चीज हमेशा बताई है, रैली रोसो एक ऐसा बल्लेबाज है जिसको एक मैच लगेगा वापसी करने में, और ये जिस दिन वापसी करेगा उसके बाद देखना ये बैटिंग विकेट पे तोड़ता ही चला जाएगा। रैली रोसो को ना ऐसी पिचेस बहुत पसंद आती हैं जिसपे बल्लेबाजी करना आसान हो। बैटिंग विकेट के ऊपर रैली रोसो कमाल का खेलती हैं, और ईडन गार्डन्स पे आपको कैसी पिचेस देखने को मिलती हैं, batting friendly pitches, flat wickets, और फ्लैट विकेट्स के ऊपर रैली लोसुव अच्छा करते हैं। और इनको बस यह है कि अगर तेज गेंदबाजों को मूवमेंट ना हुआ, स्पिनर को टर्न ना हुआ ना, तो ये ऐसी तैसी कर देंगे फिर कोलकाता के बॉलिंग अटैक की। ये इस लेवल के हिटर हैं तो इनको आप कम से कम तीन से चार टीम में रखिएगा, क्योंकि पंजाब के बल्लेबाज अभी तक नहीं चले, लेकिन अब रैली रोसू को कुछ करके दिखाना होगा अगर पंजाब को यहां से मैचेस जीतने हैं तो। अर्शदीप सिंह की बात करूं, देखो अड़तीस परसेंट सिलेक्शन है, काफी सारे लोग स्मॉल लीग में भी ट्राई करेंगे, लेकिन देखो आठ मुकाबले खेले हैं कोलकाता के, आठ विकेट है, लेकिन इनको लेना कब है, सिर्फ पहले बॉलिंग में। क्लियरली लिख दिया है, अगर पहले बॉलिंग आती है तो आप अपनी टीम में यहां पर अर्शदीप सिंह को ले सकते हो, विकेट वहां पर निकाल सकते हैं। सेकंड बॉलिंग के टाइम पे पता है क्या होगा, अगर पंजाब की टीम ने टारगेट ही दिया 130 रन का, 140 रन का, मैच जो है यहां पर सेकंड इनिंग में डेथ ओवर में जाएगा ही नहीं, डेथ ओवर में मैच नहीं जाएगा, इनके ओवर कट जाएंगे, ओवर कट जाएंगे, आपको लेने का फायदा नहीं होगा। तो पहले बॉलिंग आती है तो आप अपनी टीम में अर्शदीप सिंह को ग्रैंड लीग में ले सकते हो, स्मॉल लीग में लेना जरूर है, लेकिन वहां भी सेम कंडीशन अप्लाई होगी कि पहले बॉलिंग आती है तभी आपको अर्शदीप पाजी को लेके चलना है। उसके बाद यहां पर है वेंकटेश अय्यर, ग्यारह परसेंट सिलेक्शन। अगर आप रिकॉर्ड देखोगे ना वेंकटेश अय्यर का, चार मुकाबले खेले हैं ईडन गार्डन्स पे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, एक सौ बारह रन है, तीन विकेट है, चार मुकाबलों में एक सौ बारह रन तीन विकेट। इवन आप देखोगे चार मुकाबले खेले हैं इन्होंने पंजाब के आगे, एक सौ पंद्रह रन अट्ठाईस का एवरेज। और ये जो है बैटिंग विकेट पे अच्छा करते हैं, हालांकि इनकी कोई गलती नहीं है, इस सीजन ज्यादा रन नहीं बनाए इन्होंने, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर ऐसा रहा, कभी तीसरे डाउन पे आ जाते हैं, कभी वन डाउन पे टीम भेज देती है, कभी टू डाउन पे भेज देती है, तो बैटिंग ऑर्डर ना यहां पर जो है वेंकटेश अय्यर का फिक्स नहीं रहा, जिस वजह से इनके बल्ले से रन नहीं निकले। लेकिन बैटिंग विकेट के ऊपर वेंकटेश अय्यर अच्छा करते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो बैटिंग विकेट का अगर आज के मैच में यूज किया जा रहा है कोलकाता की तरफ से ले सकते हो, क्योंकि आप ये मानो नारायण सॉल्ट और अंक्रिश रघुवंशी, इनको तो आप जरूर ले रहे हो, लेकिन वेंकटेश अय्यर को भी ट्राई कर लेना, कमाल आपको परफॉर्मेंस आज के मैच में दे सकते हैं। उसके बाद लास्ट खिलाड़ी है वरुण चक्रवर्ती, सिर्फ सेकंड बॉलिंग में। हालांकि पहले बॉलिंग में भी कोई खराब पिक नहीं है, लेकिन पहले बॉलिंग के टाइम पे ना एक ही विकेट निकालेंगे, सेकंड बॉलिंग के टाइम पे ना बंडल्स में विकेट निकालते हैं, क्योंकि पंजाब का एक चीज मैंने नोटिस करी है कि पंजाब जब भी सेकंड इनिंग में बैटिंग करती है तो अंडर प्रेशर सबसे ज्यादा विकेट ना वो स्पिनर को देके जाते हैं। और वरुण चक्रवर्ती काम आ जाएंगे, सात मुकाबलों में आठ विकेट भी है, बारह मुकाबले खेले हैं इन्होंने इस मैदान पे, सोलह विकेट भी निकाल रखी है। तो हेड टू हेड और वेन्यू काफी अच्छा है, तो इनको ट्राई कर सकते हो, लेकिन कब, जब सेकंड बॉलिंग आती है। अर्शदीप को कब ट्राई करना है, जब पहले बॉलिंग आती है। बाकी वेंकटेश अय्यर और रैली रोसू को कब ट्राई करना है, जब पाटा विकेट का यूज किया जाता है, ये चीज यहां पे ध्यान रख के चलिएगा। अब देख लेते हैं आज के मैच में हमारी स्मॉल लीग की टीम क्या रहेगी। अब आप लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई आप ग्रैंड लीग की वीडियो में स्मॉल लीग की टीम क्यों दिखा रहे हो। देखो अगर आप मिनी जीएल आज के मैच में खेलते हो ना, तो ये चीज आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले मेरी स्मॉल लीग की टीम देखना, सॉल्ट को मैंने पिक करा, को पिक करा, शशांक सिंह को, रसल द मसल को, नारायण को, यहाँ पर सैम करन, लिविंगस्टन, अर्शदीप पाजी, रबाडा, वरुण चक्रवर्ती, मिचेल स्टार्क। शशांक सिंह की जगह शिखर धवन को पिक कर लेना अगर धवन पाजी खेल रहे हैं आज का मैच, ठीक है, बस ये एक चेंज कर लेना। अब यहाँ पर कैप्टनसी देखोगे नारायण को दे दी, वाइस कैप्टनसी सैम करन को दे दी। रीजन उसके पीछे ये है कि भैया नारायण साहब ना with the bat and ball दोनों से काम आ जाएंगे, सैम करन ओपनिंग भी कर रहे हैं और यहां पर बॉलिंग से भी काम आ जाएंगे। लेकिन ये टीम मैंने दिखाई क्यों, देखो अगर आज के मैच में आप 100 मेंबर वाली लीग खेलते हो, 200 मेंबर वाली लीग खेलते हो, 600 मेंबर वाली लीग खेलते हो या 1000 मेंबर वाली लीग खेलते हो, अगर आज के मैच में आप कम प्लेयर वाली मेगा लीग खेलते हो ना, तो आप लोग क्या करो, ये जो आपकी स्मॉल लीग की टीम होती है ना, इस स्मॉल लीग की टीम में जस्ट अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट कर दो तो आप यहां पर 100 मेंबर, 200 मेंबर, 600 मेंबर, 1000 मेंबर वाली लीग जीत सकते हो। जैसे मैंने यहां नारायण को कैप्टनसी दी है, करण को वाइस कैप्टनसी दी है, आप रसल को कैप्टनसी दे दो, वाइस कैप्टनसी आप यहां पे मिचेल स्टार्क को दे दो, ठीक है। लेकिन प्लेयर्स आपके सेम रहेंगे, आपको प्लेयर्स यहां पे चेंज नहीं करने, सिर्फ अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन को ऊपर नीचे कर देते हो ना तो आप यहां पर जो है ग्रैंड लीग आराम से विन कर सकते हो, खास करके 100 मेंबर, 200, 600 और 1000 मेंबर वाली। तो फटाफट से ये चीज ट्राई करिए, क्योंकि ग्रैंड लीग का जो पहला रूल है वो यही है कि आपकी जो सेफ टीम होती है उसी सेफ टीम में जस्ट अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट करें तो आप यहां पर मिनी जीएल रेगुलर बेसिस पे विन कर सकते हैं। और बहुत बार मैंने विन भी करी है, ये चीज मैंने आपको टेलीग्राम पे अपडेट करी है। तो फटाफट से जाके आप यहां पर जो आपकी स्मॉल लीग की टीम है उसमें कैप्टन वाइस कैप्टन को रोटेट करिए और ग्रैंड लीग की टीम्स आप यहां पर बना सकते हैं। दोस्तों अब देख लेते हैं आज के मैच में हमारी ग्रैंड लीग की टीम्स क्या रहेगी। तो सबसे पहले ग्रैंड लीग की टीम नंबर वन की बात करें तो ये जो टीम है ना ये कोलकाता के फेवर में है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कोलकाता आज का मैच जीत रही है तो आप 70% टीम उन्हीं के फेवर में बनाई अपनी ग्रैंड लीग की, तो पहली टीम मेरी कोलकाता के फेवर में है। तो यहां पर ना कोलकाता आज के मैच में पहले बैटिंग करने आती है और पहले बैटिंग करते टाइम ना कोलकाता 180 रन, 190 रन और 200 रन जितना भी टारगेट यहां पर पंजाब को देती है ना, वो यहां पर पंजाब वालों को चेज नहीं करने देते, यानी कि स्कोर को डिफेंड कर लेते हैं। कोलकाता ही पहले बैटिंग करने, तो कोलकाता के बल्लेबाज मैंने नारायण को पिक करा, इसके अलावा सॉल्ट को मैंने पिक करा। वन डाउन पे आएंगे अंकरिश रघुवंशी, मेरा मानना है अंकरिश रघुवंशी आज के मैच में जल्दी आउट हो जाएंगे, इसलिए मैंने उनको ड्रॉप करा। वेंकटेश अय्यर को पिक करा क्योंकि वेंकटेश अय्यर मेरे डिफरेंशियल खिलाड़ी थे, मैंने आपको बताया था। इसके अलावा श्रेयस अय्यर को ऐड करा और रसल द मसल को ऐड करा। यहां पर मैंने कोलकाता के मेन बल्लेबाजों को पिक करा जो मेरे हिसाब से यहां पर कोलकाता की तरफ से मैक्सिमम स्कोरिंग करने वाले हैं। जब यहां पर कोलकाता यहां पर बॉलिंग करने आती है तो उनकी तरफ से मैंने स्टार्क को पिक करा, चक्रवर्ती को पिक करा, हर्षित राणा को पिक करा। रीजन क्या है, मैंने बोला कोलकाता जितना भी टारगेट आज के मैच में देती है वो सारा का सारा डिफेंड कर लेती है। अगर डिफेंड करती है तो ये तीन बॉलर वहां पे काम आएंगे, इवन नारायण के चार ओवर और रसल के दो ओवर भी काम आएंगे, इसलिए मैंने यहां पर ये पांच बॉलरों को पिक कर लिया। पंजाब की जब बैटिंग आती है, पंजाब की जब बैटिंग आती है सिर्फ यहां पर सैम करन और लिविंगस्टन मिलकर जो है थोड़ा अच्छी पारी खेलते हैं, इसके अलावा पूरा पंजाब का बैटिंग अटैक जो है यहां पर कुछ खास नहीं करता, इसलिए मैंने करन और लिविंगस्टन को लिया। एक अर्शदीप सिंह को ले लिया है क्योंकि मेरा मानना है अर्शदीप सिंह का जिस हिसाब से रिकॉर्ड है ना, ये दो विकेट जो है निकाल सकते हैं, तो मैंने अर्शदीप सिंह को ले लिया। आप अर्शदीप सिंह की जगह अगर रबाडा को लेना चाहते हैं रबाडा को ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये टीम कब आपके लिए वर्क करेगी, जब यहां पर कोलकाता की टीम पहले बैटिंग करेगी। इसमें कैप्टनसी मैंने नारायण को दे दी क्योंकि वो बॉलिंग में भी काम आ जाएंगे। वाइस कैप्टनसी मैंने स्टार्क को बना दिया क्योंकि जिस हिसाब से पंजाब का बैटिंग अटैक है ना, स्टार्क जो है कम से कम तीन विकेट आज के मैच में लेके जाएंगे, इसलिए वाइस कैप्टनसी मैंने स्टार्क को यहां पर दे दी है। अब अगली टीम देखते हैं। ये जो टीम है ये है कोलकाता के फेवर में। अब यहां पर ये जो टीम है कि आज के मैच में पंजाब आती है पहले बैटिंग करने, पंजाब की टीम 140 का टारगेट देती है, 150 का टारगेट देती है या फिर 130 बनाती है। जितना भी टारगेट यहां पर पंजाब आज के मैच में बनाती है ना, वो सारा का सारा टारगेट यहां पर जो कोलकाता के टॉप थ्री है वो चेज कर जाते हैं। अब कोलकाता का टॉप थ्री कौन है? सुनील नारायण, अंक्रिश रघुवंशी और फिल सॉल्ट, यही यहां पर इनके टॉप थ्री है। मेरा मानना है नारायण, रघुवंशी और सॉल्ट, ये तीनों मिलके सारा टारगेट चेज कर जाएंगे। अब ये तीनों मिलके अगर सारा टारगेट चेज करेंगे तो यहां पर जो है एक ही विकेट गिरेगी कोलकाता की। उस एक विकेट के लिए मुझे पंजाब के किसी भी बॉलर की जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने सिर्फ यहां पर वरुण चक्रवर्ती को रखा, स्टार्क को रखा, हर्षित राणा, रसल द मसल और नारायण को, क्योंकि ये पांच मेन बॉलर जो है यहां पर विकेट मुझे निकाल के देंगे। पंजाब की तरफ से सिर्फ मुझे यहां पर बल्लेबाज लेने हैं, बॉलर्स तो मैं यहां पर लूंगा नहीं, तो मैंने Sam Curran, Livingstone, Rilee Rossouw, Shashank Singh को पिक कर लिया। आप कहोगे भाई सैम करन कब से बल्लेबाज है? भाई ये ओपनिंग करने आ रही है, इसलिए मैंने सैम करन को यहां पर ऐड करा है और इसी वजह से सैम करन यहां पर इंपॉर्टेंट है। कैप्टन देखोगे इसमें भी मैंने सुनील नारायण को बनाया क्योंकि मैंने क्या बोला, कोलकाता का जो टॉप थ्री है वो सारा टारगेट चेज कर रहा है, ये with the bat and ball दोनों से काम आ जाएंगे। वाइस कैप्टनसी मैंने फिल सॉल्ट को दे दी क्योंकि विकेट कीपिंग करेंगे तो रन आउट और स्टंपिंग के फैंटेसी पॉइंट भी यहां पे सॉल्ट देके चले जाएंगे, तो इसलिए मैंने उनको वाइस कैप्टनसी दे दी। तो यहां पर कोलकाता पहले बैटिंग कर रही थी, यहां पर कोलकाता चेज करने आ गई। अब ये वाली टीम देखो, ये टीम इस मैदान पे वर्क कर सकती है। देखो आपको मैंने पिच रिपोर्ट बताई थी कि ईडन गार्डन्स कोलकाता की जो पिच है ना वो बल्लेबाजों के फेवर में है। अब बैटिंग फ्रेंडली पिच है तो उस अकॉर्डिंग टीम क्या रहेगी। सबसे पहले मैंने कोलकाता के बल्लेबाज अय्यर, वेंकटेश अय्यर, उसके अलावा रसल, सुनील नारायण और फिल सॉल्ट को पिक करा, जो मुझे बेहतरीन बल्लेबाज लगते हैं कोलकाता के, उनको पिक करा। फिर मैंने यहां पर जो है पंजाब की तरफ से धवन को पिक कर लिया। अगर धवन आज के मैच में नहीं खेलते हैं ना, डायरेक्टली शशांक सिंह को ले लेना, वो कोई दिक्कत नहीं है। धवन नहीं खेलते तो शशांक सिंह को रख लेना। रैली रोसो, सैम करन और लिविंगस्टन को पिक कर लिया। मैं मान के चल रहा हूं दोनों ही टीम से ना ये यहां पर कुछ ऐसे बल्लेबाज हैं जो यहां पर दोनों ही टीम से मिलकर अच्छी स्कोरिंग करेंगे। बैटिंग विकेट पे इन सभी बल्लेबाजों का जो रिकॉर्ड है ना वो नेक्स्ट लेवल है। मैंने आपको रैली रोसो के बारे में बताया था कि बैटिंग विकेट पे कमाल का खेलते हैं, वेंकटेश अय्यर भी बैटिंग विकेट पे कमाल का खेलते हैं, इसलिए मैंने इन दोनों को पिक कर लिया। मैंने बॉलर सिर्फ यहां पर पिक करे हैं रबाडा और स्टार्क को, जो मेरे हिसाब से यहां पर मुझे ऐसा लगता है कि रबाडा पंजाब की तरफ से दो विकेट निकाल जाएंगे, स्टार्क जो है कोलकाता की तरफ से दो विकेट निकाल जाएंगे, इसलिए मैंने स्टार्क और रबाडा को अपनी टीम में पिक कर लिया। कैप्टन वाइस कैप्टन मैं दोनों ही टीम के बेहतरीन बल्लेबाजों को करूंगा। मैंने अय्यर को यहां पे कप्तानी दे दी, वाइस कैप्टनसी मैंने धवन को दे दिया। अब यहां पर आप मान लो अय्यर के बजाय अगर यहां पर रसल को कैप्टनसी देना चाहते हो दे सकते हो, आप यहां पर अगर कैप्टनसी सॉल्ट को देना चाहते हो दे सकते हो, लेकिन मैंने क्या बोला, दोनों ही टीम की तरफ से 200-200 अगर आज के मैच में बनते हैं ना, तो यहां पर आपको एक टीम के बल्लेबाज को कैप्टनसी देनी है, दूसरी टीम के बल्लेबाज को वाइस कैप्टनसी देनी है। तो कैप्टनसी मैंने अय्यर को दे दी, वाइस कैप्टनसी मैंने यहां पर धवन को दे दी है। अब देख लेते हैं टीम नंबर फोर। ये जो टीम नंबर फोर है ना, ये यहां पर कोलकाता के फेवर में ही है। कोलकाता के जो सबसे बेहतरीन दो ऑलराउंडर है, जो दो करेबियन पावर है इनके पास, सुनील नारायण और रसल दा मसल, वो दोनों आज के मैच में हिट होने वाले हैं, इसलिए मैंने नारायण को यहां पर कैप्टनसी दे दी, वाइस कैप्टनसी मैंने रसल दा मसल को दे दी। यहां पर मैंने अपनी टीम में अंकरिश रघुवंशी और श्रेयस अय्यर को पिक करा। मेरा मानना ऐसा है कि यहां पर फिल सॉल्ट ना आज के मैच में जल्दी आउट हो जाएंगे। आपने अगर देखा होगा पिछले मैच में भी सॉल्ट की कैच ना पहली बॉल पे छूट गई थी, और वो ऐसे बल्लेबाज हैं कि जब भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा पेसी बॉलर उनके सामने कोई आता है ना, वो जो है यहां पर जल्दी विकेट फेंकते हैं, और थोड़ा भी अगर मूवमेंट होता है वो जल्दी विकेट फेंकते हैं, इसलिए मैंने सॉल्ट को ड्रॉप करा, अर्शदीप सिंह और हर्षल पटेल को पिक कर लिया। अर्शदीप और हर्षल को क्यों? क्योंकि दोनों ही यहां पर पंजाब से डेथ में बॉलिंग करेंगे। कोलकाता की तरफ से स्टार्क को और चक्रवर्ती साहब को लेना सिंपल था, क्योंकि वो यहां पर जो है पंजाब के आगे एक से दो विकेट भी निकाल देंगे। और मैंने आपको क्या बताया था कि पंजाब की टीम स्पिन को उतना अच्छा नहीं खेलती है, तो चक्रवर्ती साहब का चक्रव्यूह आज के मैच में काम आ जाएगा। अब सॉल्ट को अगर मैं ड्रॉप कर रहा हूं तो ऑब्वियस सी बात है मुझे कोई एक खिलाड़ी लेना था, मैंने प्रभसिमरन सिंह को ले लिया। अगर तीस पैंतीस बना दिए तो मेरा काम हो जाएगा। सैम करन और लिविंगस्टन को मैंने पिक कर लिया। कैप्टन मैं नारायण को, वाइस कैप्टनसी मैं रसल को देके चलूंगा। अब ये वाली टीम देखना, पंजाब आज के मैच में पहले बॉलिंग करने आती है, लेकिन कोलकाता का जो टॉप थ्री है अब इस केस में फ्लॉप हो रहा है। अभी मैंने बताया था कोलकाता का टॉप थ्री यहां पर चेज कर रहा था, लेकिन अब कोलकाता का टॉप थ्री फ्लॉप हो रहा है। अब पंजाब पहले बॉलिंग करने आती है, Arshdeep Singh, Rabada, Harshal Patel, Sam Curran, Livingstone, इनको मैं पिक करूंगा। अर्शदीप और हर्षल डेथ में बॉलिंग करेंगे, सैम करन खुद भी आ सकते हैं, रबाडा भी आ सकते हैं। तो इन चारों को मैंने पिक करा। पहले बॉलिंग के टाइम पे चारों ही काम आएंगे, इवन लिविंगस्टन भी कुछ ओवर की बॉलिंग कर जाएंगे। अब यहां पर जब मैं इनको पिक करके चल रहा हूं, यहां पर आई कोलकाता बैटिंग करने। कोलकाता की तरफ से सुनील नारायण चलते बने, यहां पर चलते बने आपके लिए कौन, फिल सॉल्ट चलते बने। इसके अलावा यहां पर जो है अंगकृष रघुवंशी चलते बने और ये पांच बॉलर में से कोई भी उनकी विकेट लेके चला जाएगा। जब पंजाब बैटिंग करने आती है, पंजाब की तरफ से चक्रवर्ती साहब और मिचेल स्टार्क अच्छा करते हैं, ठीक है, वो विकेट लेके जाते हैं। सिर्फ मैंने श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर और जितेश शर्मा को पिक करा। अब आप देखो, जब मैं कोलकाता का टॉप थ्री छोड़ रहा हूं तो मुझे कोई ना कोई बल्लेबाज तो कोलकाता की तरफ से चाहिए, तो मैंने यहां पर श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर और रसल द मसल को पिक कर लिया, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग ये तीन जो है बाद में जब इनका टॉप थ्री आउट हो जाएगा ये तीन मैच को संभालेंगे। पंजाब की तरफ से जितेश शर्मा, सैम करन, लिविंगस्टन अच्छा करेंगे। इसी टीम में अगर शशांक सिंह, आशुतोष शर्मा को लेना चाहते हो ले सकते हो, लेकिन मैं एक टीम ऐसी दिखाऊंगा जहां पे शशांक सिंह और Ashutosh Sharma captain vice captain होंगे। करण को मैंने कैप्टनसी दे दी क्योंकि पहले बॉलिंग के टाइम पे डेथ ओवर्स में विकेट निकाल देंगे, ओपनिंग भी करेंगे। वाइस कैप्टनसी अर्शदीप को दे दी क्योंकि यॉर्कर डालते हैं और हेड टू हेड और वेन्यू अर्शदीप सिंह का काफी ज्यादा बेहतर है। अब ये वाली टीम देखना, केकेआर के डेथ बॉलर। अब केकेआर के डेथ बॉलर कौन है? स्टार्क और हर्षित राणा। मैं मान के चल रहा हूं कोलकाता यहां पर आती है पहले बॉलिंग करने, केकेआर आज के मैच में पहले बॉलिंग करती है और कोलकाता के जो डेथ ओवर के बॉलर हैं यानी कि स्टार्क और हर्षित राणा, ये दोनों मिलके यहां पर विकेट निकालते हैं। दो दो तीन तीन विकेट इनको मिलती है, इसलिए मैंने इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी, चक्रवर्ती साहब को भी दो विकेट के आसपास मिल जाएगी, रसल और नारायण भी जो है एक एक विकेट लेके जाएंगे, इनको पिक कर लिया। यहां पर मैंने देखो, अगर मैं यहां पर स्टार्क और राणा को पिक कर रहा हूं तो ऑब्वियस सी बात है कि मुझे ज्यादा बल्लेबाज यहां पर नहीं चाहिए पंजाब के, इसलिए पंजाब की तरफ से मैंने शशांक सिंह और आशुतोष शर्मा को रखा। मैं मान रहा हूं कि यहां पर जो पंजाब का टॉप ऑर्डर है ना वो जल्दी विकेट गवाएगा, इसलिए मैंने शशांक सिंह, आशुतोष शर्मा, सैम करन और लिविंगस्टन को पिक कर लिया। यहां पर बाकी जितने भी बल्लेबाज है, जितेश शर्मा हो गए, रैली रोसुव हो गए, प्रभसिमरन सिंह हो गए, ठीक है, हरप्रीत सिंह हो गए, यहां पर हरप्रीत बरार हो गए, ये सब जल्दी विकेट गवा जाएंगे, इसलिए मैंने स्टार्क को कैप्टनसी, राणा को मैंने यहां पर वाइस कैप्टनसी दे दी। बैटिंग में मैंने सिर्फ यहां पर अंगकृष रघुवंशी और सॉल्ट को पिक कर लिया। मैं मान के चल रहा हूं नारायण, रघुवंशी और सॉल्ट मिलके सारा टारगेट चेस कर जाएंगे, ऐसा मैं मान के चल रहा हूं। यहां पर कैप्टनसी मैंने स्टार्क को, वाइस कैप्टनसी मैंने राणा को दी है। तो मैंने आप लोगों को यहां पर छह ग्रैंड लीग की टीम भी समझा दी है, इसी के साथ साथ ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है इसके बारे में भी बता दिया है, ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल खिलाड़ी कौन से रहेंगे इसके बारे में भी आपको समझा दिया है। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, जब तक के लिए bye bye, thank you so much दोस्तों।